बढ़िए, ए बोट टेक्स 2 अवर, ट्रेवल 8 किलो मिटर और बैट, इन स्टिल वाटर, स्टिल वाटर में जाती है, तब उसको 2 अवर लगते हैं, नदी में जाने के नहीं लगते, तो बोट की स्पीड बताइए, बोट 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 टेक्स 2 अवर, 2 अवर, 8 किलो मिटर जाना, 8 किलो मिटर आना, how much is the distance traveled, 16 किलो मिटर, how much is the time taken, 2 hours, so what is its speed, speed is equal to 8 किलो मिटर पर अवर, यह किसकी speed है, बोट की, so this is velocity of boat, if it goes straight, इसकी velocity कितनी होगी, 8 किलो मिटर, जो कि क्या लिखा है, still water में, 8 किलो मिटर जाना, 8 किलो मिटर आना, जो घंटे लगते हैं, तो यह इसकी speed आगे, अच्छा, velocity of water हम को दिया है, 4 किलो मिटर पर अवर, now it says, what is the time taken for going upstream 8 किलो मिटर, and coming back, अब वो चलती हुई नदी में जाता है, तो time कितना लगेगा, जब वो इस तरफ जाएगा, तो उसकी velocity कितनी होगी, when the board is going in this way, तो vector rule क्या बताते हैं, इसकी velocity होगी, velocity of board plus velocity of water, क्योंकि यह दोनों मिलकर board को आगे ले जा रहे, this, इस velocity से अगर जाएगा, कितना दूर जाना है, 8 किलो मिटर, okay, 8 किलो मिटर, को time कितना लगेगा, T1 is equal to, 8 upon VB plus VW, time का formula क्या होता है, distance upon velocity, distance कितना, 8, velocity कितनी नहीं, VB plus VW, okay, जब वापिस आएगा, तो इसकी velocity कितनी होगी, VB minus VW, क्यों, VB इदर जाता है, और VW water, जब यह वापिस आता रहा, तो board इस तरह आना चाहती है, लेकिन पानी उनको इस तरह ठके रता है, तो resultant का लॉस्टी हमको कितनी मिलेगी, resultant is equal to VB minus VW, यहाँ पर board भी इदर जा रही है, और water भी इदर जा रहा है, तो हमको resultant कितना मिलेगा, VB plus VW, और यहाँ resultant कितना मिलेगा, VB minus VW, यह कौन सी ज़नी है, return, और यह कौन सी जर्णी है, forward, तो forward में time कैसे निकालेंगे, distance divided by velocity, return में भी कैसे निकालेंगे, distance divided by speed and distance is 8, this is T2, अब आपको निकालना है, T1 plus T2, इसकी value कितनी होगी, यह हमको निकालना है, तो value structure यह दोनों में, और दिखा लिए, आपको VB मालू है, VB, mode यह है, और VW भी मालू है, यह code, कर्दा पक्रभाएंगे, निकाल में बढ चारी मैं है, अंपको एफ़ एपको किसने आसर आया? 2 and 2 upon 3 2 and 2 upon 3 is 2 hour 40 minutes वड़ा सिंपल है जाते हुए टाइम आते हुए टाइम दोनों में वेलोसिटी वेक्र का संद वेक्र का रिफरेंस इसके बाद next question number 2 उसको पढ़िए a bar rolls to the top of a stairway with a horizontal velocity U U U is the horizontal velocity okay if the steps are H meter high H high and V white V white the ball will hit the edge of the nth step यहां से ball ऐसे आई और यहां आखर टकरा दी यह इसुआ कितने steps है 10 steps और इसकी edge पर आखर टकरा दी then इस n की value हमको निकालनी है और given quantities हमको answer में दी गई है H, U, G, और B ये चार quantities में हमारे answer बने हुए तो ये आपको N की value निकाल ली है ये N की value कितनी है? ओके, ये कैसा motion है? projectile motion है? कुछ सा projectile? और इस उस projectile? अच्छा एक object यहां से चलता है और यहां पहुचता है ये किस direction में जा रहा है? horizontal, vertical या दोनों projectile किस में जाता है? horizontal में, vertical में या दोनों में? दोनों में जाता है, correct? इसकी horizontal velocity अलग होती है vertical velocity अलग हो सकती है horizontal acceleration 0 होता है vertical acceleration 0 होता है तो क्या चीज़ दोनों motion में एक समान होती है? ये आपको बिल्कुल अच्छा याद है क्या चीज़ एक समान है? time यहाँ से object को शुरू करिए और यहाँ पहुंचाईए तो उसने vertical distance कितना travel किया? कितना? ये horizontal distance कितना travel किया? कितना? और दोनों में उसको time कितना लगा? t तो आप जो चीज़ पता लगए क्या चीज़ पता लगए? कि यहाँ से यहाँ तक गया अब ये जो दोनों motion है दोनों की quantities सोचिए लिखने की कोशिश करिए इधर बताईए initial velocity कितनी लिखो? u दिया गया? how much is acceleration? zero ये uniform velocity है acceleration zero okay how much is the time taken? p how much is the distance travel? कितना है s? आपको मालूब है देखो ध्यान से kितनी सीडिया है? n n stairs है और एं stair की चौड़ाई कितनी है? b total n कितनी हो गई? n into b s is equal to n into t क्या आप इसका equation बना सकते हैं? distance is equal to velocity into time so क्या equation बना? n b is equal to ut n b is equal to ut यह हमने किस से निकाला? horizontal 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 motion अब vertical motion पर आईए और यह accelerated motion होता है vertical कैसा होता है? शुरू करते हैं यहां से जब बार गिरना शुरू हुआ तो उसकी vertical velocity कितनी थी? पूरी की पूरी velocity कैसी थी? horizontal vertical कुछ नही थी कुछ नही थी मतलब कितनी नेनी है? 0 तो u in the y direction कितना लेना है? 0 ओके acceleration कितना लेना है? g ओके उसके बाद distance कितना लेना है? h h और कितनी stairs है? n so this is n into h और हमको क्या चीज़ वालूब है? time time कितना लेना है? t जो कि उसमें भी लिया था अब इसका equation set करिये जहां पर t आएगा t की जगा क्या रख सकते हम? यह देखिए t is equal to yes तो यहां पर इसका equation बनाईए और t की जगा इसको रखिए फिर देखिए आपके कौन से answer से match करता है तेखिए झाल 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 झा 2 U sin theta upon? T, T. Can you find out how much will be T? क्यों? चोगी U sin theta था को दिया गया? So we can always find it out. 2 into? 80? 16, 16. divided by 10. 16 seconds. Right? Now our question is, when the time T is equal to? T is equal to T upon 4. Then what is magnitude of its velocity? When T is equal to T by 4, then we must find velocity. So यह हमारा question है. यह projectile is fired at an angle of 30 degree to horizontal. Particle component is 80 meter. Its time of flight is T. Then what is the velocity? when the time t is equal to 3 upon 4 find velocity एक जिस जयाद करके प्रोजेक्टाइल में तो velocity होती है कहीं पर भी कि वाइफोर में यहां नहीं होगा यह velocity जो ऐसे जा रही है इसको हम कैसे निकानते हैं Do you remember इस velocity को निकालने का तरीचा है कि पहले इसका इस location पर Vx निकालिए Vy निकालिए और फिर क्या करना है Yes, resultant Vx square plus Vy square Throughout the projectile कौन सी velocity change नहीं होती Horizontal velocity change नहीं होती तो यह value कौन सी रहेगी Horizontal velocity ठीक है तो horizontal velocity कितनी होगी Horizontal velocity will be U cos theta क्या आप इसपे से horizontal velocity निकाल सकते हैं अगर आपको U sin theta की value दी है Can you find out U cos theta उससे यह निकलेगा Okay, तो थोड़ा सा अपना trigonometric की geometry की बुद्धी लगाईये अगर U cos sin theta is equal to U sin theta is equal to 80 And how much is theta? 30 Yes, तो क्या problem? U sin 30 is equal to क्या मिल जाएगा? 80 That is U into half is equal to 80 So U is equal to 160 अब आप बना दीजिए U cos 30 U cos 30 कितना हो जाएगा? 160 into root 3 by 2 and this will be 80 root 3 तो यह हमको इसकी value मिल गई U cos 30 that is 80 root 3 और यह हमारे लिए क्या है? U x और यही हमारे लिए क्या है? V x क्योंकि हर जगा पर इसकी velocity एक समान रहती है तो यह V x तो आपको पता लगा अब आपको क्या पता लगाना है? V y V y V y vertical direction में vertical direction में शुरू करते हैं vertical direction में initial velocity कितनी है? यहां से उपर जाता है initial velocity कितनी है? D y कितनी लेनी है? 80 80 acceleration कितना होगा? minus 10 उपर जाएगा मीचे क्दाँ करेगा minus 10 ओके time कितना दे रहे हैं? T by 4 that is 16 divided by 4 तो T by 4 कितना होता है? 4 seconds time कितना देना है? 4 निकालना क्या हम को? V तो V u a t कुन सा formula लगाएंगे? V is equal to u plus k t तो कि उससे V की value लिकाले? ये कौंसी direction में हैं सब चिजे? y direction that is vertical direction so V is equal to U minus U plus a t a की value minus 10 t की value 4 14 ये किसकी value अगे? V by 4 now we have value of V x and value of V y ये हमने किसकी value निकाली थी? U cos 30 that is U x यही V x है अब आप V निकाल सकते हैं? V is equal to V x square यहां से निकाल आए इसका square किया 80 root 3 का square 80 square into 3 plus V y का square 40 40 का square this is equal to 6400 equals V plus 1600 is equal to 20800 20800 और 20800 का square पेरूप निकालेंगे is this 144.22 144.22 okay इसके निरेस तांसर कौन सा है? 145. कुछा सा डिफरेंस क्यों आता है? क्योंकि हमने जी की वैल्यू 9.8 की नगर 10 ले लिए हैं. या है? या है? या है. तो इस तो इस दुए 145 मिजर्ट पर सेकेंड तुस क्वेस्टन से इसको मैश करेगी. 80, 82. या? या? या है? या है या है या है मैट अटरिक क्वेस्टन से इसको मैश करेंगे. A particle has initial velocity 3i plus 4j. 3i plus 4j is initial velocity. It has acceleration A that is given by 0.4i plus 0.3j. This is acceleration. What will be its speed after 10 seconds? Speed after 10 seconds. ये हमको निकालनी हैं. Okay. इसका तरीका देखिए. ये पहली बार इस तरह का question आया है. तो इसके लिए जब दी हम speed निकालना चाहते हैं, अभी-अभी आपने question solve किया है. Speed का हमारा formula क्या होता है? V के लिए हमको क्या मालब होनी चाहिए? X की direction में, याने I की direction में speed और ये J की direction में speed. तो दोनों क्यों हमने अलग-अलग calculate करना है. ये याद रखिए, ऐसा formula नहीं है, जिससे projectile की speed एकी बार में calculate हो जाए. हमेशा जहां से शुरू करेंगे, वहां पर उसको हमने तोड लेना. किस-किस direction में? vertical अलग, horizontal अलग. फिर sub-calculations कर लीजिए. last में लाके फिर से जोड़ दीजिए. ये तरीका होता है. तो शुरू करते हैं, ये U is equal to 3I plus 4J. इसको देखकर मुझे बताइए, इसकी velocity X direction में कितनी है? 3I क्या दिखाता है? X direction, तो velocity कितनी है? 3. तो in X direction, in X direction, U कितना लेना है? 3. अब वैसे ही बताइए, A कितना देंगे? Very good. 0.4. 0.4. ताइब कितना लेना है? 10. V is equal to 10. तो V निकालोगे, बता दीचे. इसका नाम क्या होगा? VX. अब आप तरीका समझ गह रोंगे? जैसे आप VX निकालोगे, वैसे ही VY निकालोगे, और फिर वैसे ही V निकालोगे. तो शुरू कर दीचे. ये VX की वैल्यू आगे 7. इसका मैगनिटूड है 7. अगर आप इसको वेक्टर फॉर्म में लिकेंगे, तो ये हो जाएगा 7I. 7I. जिसमे 7 क्या है? मैगनिटूड. I क्या है? X-Direction. ओके? ये आगे. अब VY निकालिए. आप इसको वेक्टर फॉर्म में लिकेंगे. VY कितना आया? 7. 7. 2. क्या किसी से मैंच करता है अंसर से? Yes. 7. 7. 7. तरीका समझा आया? ओके ये नहीं टाइप का था. अच्छा. आज हम लोग यही कतम करते हैं. अब मुझे ये बताईए. इसके जो बाकी वेक्टर फॉर्म से हैं. ये लिए.